प्यारे बच्चों, आप लोग ABCD तो रोज लिख रहे हो, लेकिन मैं देख रही हूँ कि आप लोग लिखते वक्त 4 लाइन कॉपी में लाइन्स टच करना भूल जा रहे हो, तो मैं एक बार आपको दोबारा से बता रही हूँ कि ABCD लिखते वक्त किस चीज का ध्यान रखोगे यह full and copy जो मैंने आपको दी है, इसमें आप देखो, 4 लाइन्स है ना, 1, 2, 3, 4, जिसमें से उपर का लाइन रेड कलर है, लाल रंग का है, और नीचे वाला भी रेड कलर है, लाल रंग का है, लेकिन बीच के दो लाइन ब्लू है, तो जब भी हम लोग ABCD जेर तक लिखेंग बड़े अक्षर में अलग लाइन्स को चुआ जाता है, छोटे अक्षर को अलग लाइन्स में लिखा जाता है, तो मैं सबसे पहले इस वीडियो में आपको बड़े अक्षर लिखना दिखा रही हूँ, बहुत ध्यान से देखोगे कि कौन से लाइन को टच करके ABCD लिखते ह तो यहाँ ध्यान दो, उपर के तीन लाइन को चूँकर ही हम कापिटल लेटर लिख सकते हैं, तो सबसे पहले आपको कौन सा अक्षर आता है, तो देखो मैंने रेड लाइन से ब्लू लाइन तक दो लाइन कीची और इसका पेट चोड़ गया, यह हो गया, अप लोगों को म रेड से ब्लू और उसके बाद दो अर्द गुलाकार यानी चश्मी की तरह, यह बन गया, बी, अब बी के बाद क्या आएगा, रेड लाइन से ब्लू लाइन तक, सी, कान के जैसा, फिर क्या आएगा, एक रंडा और एक पेट, यह बन गया आपका, बी, अब बारिये ए की, ए के लिए हम क्या करेंगे, फिर रेड लाइन से ब्लू लाइन तक एक लखिर, एक रेखा, और इसके तीन पैर, एक, दो, तीन, यह हो गया, ए, तो अभी तक हमने क्या लिखा, ए, बी, सी, डी, ए, अब आते हैं, अगले अक्षर पे या लेटर पे, एफ, फिर वही रेड स ब्लू तक हमने लाइन टाना, और ए में हमने तीन पैर बनाएते, अब हम बनाएंगे सिर्फ दो, यह बन गया, एफ, एफ और फिश, एफ के बाद अब जी लिखना, जी बिल्कुल शुरुबात सी के तरह ही करोगे, यह हमने सी लिखा, अब इसके पैर को जरा सा आगे बढ के अंदर एक ढूशुम, यह बन गया, जी, जी के बाद क्या है, एच, एच के लिए हमने दो दिवाल खेचे, और दोनों दिवाल को जोड दिया, फिर देखो, रेड लाइन से ब्लू लाइन तक ही हम जा रहे हैं, अब आएगा अक्षर आई, वान लिखा हमने, उपर रेड चत बनाएंगे, और डंडा देकर इसका पैर घुमा देंगे, यह क्या बन गया, जे, तो अभी ते कौन से लेटर्स हो गए, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, अब आजाओ आगे, एक लाइन खीच कर हमने दो पंक बना दिये, यह हो गया, के, इसके बाद रेड से नीचे एक लाइन और इसके पैर आगे बढ़ा दिये, यह बन गया, L, K, L, अब बारी है, M की, M के लिए पहले उपर जाओ, फिर नीचे आओ, फिर उपर, फिर नीचे, यह दो पहाड है, तो यह हो गया, M, और अगर हम एक ही पहाड बनाएंगे, तो दो लाइन खीच कर बीच में हम बस देते हैं, ऐसे तिर्चा, तो यह हो गया, N, इसके बाद है, O, आप सिफ ध्यान देना, कि लाइन कैसे मैं हम चू रही है, अब P के लिए फिर देखो, रेड लाइन से, ब्लू लाइन, और एक ब्लू लाइन तक हमने उसके कान को मोड दिया, P, उसके बाद, O के तरह लिखक अगर एक पूछ लगा दिया, तो Q, फिर लाइन खीच कर, P हमने लिखा, और इसकी पूछ बना दी तो बन गया, R, R के बाद, आधा C लिखकर, फिर C को घुमा दो, उसे कहते हैं, S, S के बाद, उपर लाइन, और नीचे, बिचो बिच, T, तो यह हो गया हमारा, P, Q, R, S, T, अब आजाएगा, U, U बहुत आसान है, नीचे आओ, गुमा कर उपर जाओ, यह गोल हो गया, तो U, और अगर ऐसे तिर्ची रिखा के तरह नीचे आएंगे, और उपर जाएंगे, तो यह बन गया, V, और जब U को दो बार लगा देते हैं, तो वो हो जाता है, W या W, तो हम W को लेकिन लिखते हैं, V की तरह बिलकुल कोने में, यह W है बोलके, इसलिए इसका नाम पड़ा, W, W के बाद फिर उपर के तीन लाइन को छूकर, हमने बनाया, काट कूट के X, अगर आधा और फिर पूरा बनाया, तो बन गया Y, और हम आते हैं अंतिम लेटर पे, वो है, उ यह हो गए हमारे English Alphabet के Capital Letters, Capital यानि बड़े, इसे हम कहते हैं Capital यानि बड़े अक्षर, जो कितने हैं? 26 हैं, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z अब मुझे उम्मीद है कि आप लोग अपनी कॉपी में ऐसे ही सुन्दर अक्षर पिरोकर लिखोगे, इसके बाद वाले वीडियो में आपको मैं छोटे अक्षर कैसे लिखते हैं वो बताऊंगी